ओम नभशिबाए जिबन को सुघम बना देता है इस समय चारों दिशाएं हरी भरी दिखाई देती है बाता बरण का महौल बहुती पवित्र और खुशनुमा हो जाता है साबन के पवित्र महीने में कुबारी कन्याय तथा सोहागिन महिलाएं जूला जूलती है और हातों में खूबसूरत चूड़ियां पहनती है शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि एक बाड साबन के पवित्र महीने में पती पतनी को जूला अवश्य जूलना चाहिए इससे पती पतनी का प्यार अमर हो जाता है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे साबन का महीना भगवान भोलेनात को अती प्रिये है इस महा में शिप भकतो में भी भकतो के चहरे पर खुशी देखी जा सकती है दोस्तों अगर आपके माता पिता नहीं है तो आप जगत की माता यानि माता पारबती को अपनी माता मान सकते हैं आप एक बार सच्चे हरदय से माता पारबती को पुकार कर तो देखिए वो आपकी सच्चे हरदय से निकली पुकार को अबश्य सुरेंगी क्योंकि वो जगत मा है, संसार की मा है आपकी सभी इच्छाएं मा अबश्य पूर्णे करेंगी दोस्तो लेकिन क्या आप जानते हैं खास कर हर्याली तीज पर तीज माता को ये तीन चीजे भूल कर भी कभी मत चड़ाना गोर पाप माना जाता है आपका बरत खंडित हो सकता है आपके परिबार में धेर सारे कश्टों की उत्पत्ती हो सकती है माता रानी करोदित हो सकती है क्योंकि ये बरत माता पारबती से सम्मंदित है दोस्तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबाईएगा सच्ची दिल से कमेंड वॉक्स में लिखे ओम नबस शिबाई, जै माता पारबती जगत की मा के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तो हर्याली तीज का पूजा कश्शुब महुरत पंचान के अनुसार इस साल साबन महीने के शुकुल पक्षकी तिर्थिया तिथी की शुरुवात अठारा अगस्त दो हजार तेज़ को रात आट बचकर एक मिनट से होगी और समापन उननिस अगस्त को रात आट बचकर उननिस मिनट पर होगा इसलिए उद्या तिथी के अनुसार हर्याली तीच उननिस अगस्त को ही मनाई जाएगी और दोस्तों पूजा का शुब महुरत है हर्याली तीच के दिन सुभा साथ बचकर तीस मिनट से नौ बचकर आट मिनट बाद तक पूजा का शुब महुरत है इसके बाद दोपहर बारा बचकर पच्चिस मिनट से शाम पाँच बचकर उननिस मिनट तक शुब योग में पूजा की जा सकती है जो इस तिरी शुब महुरत पर पूजा करती है उसके पती को दुनिया की कोई भी ताकत हरा नहीं सकती बोध दुरगाई हो जाता है धनबान होने से कोई नहीं रोक सकता उसका भाग्य साथ बे आसमान पर होता है पती पतनी की जोड़ी अमर हो जाती है साथ जन्मों तक का साथ मिल जाता है महादेब धन की बर्शय करते हैं माता पारबती प्रसन हो जाती है लेकिन कुछ बातों का ध्यान अबश्य रखें खास कर तीज माता को तीन चीजे कभी मत चड़ाना शुब नहीं माना जाता आईए जानते हैं दोस्तों हर्याली तीज पर अगर आपको मासिक धरम हो जाए तब ऐसे में आपको ब्रत को नहीं तोड़ना चाहिए मासिक धरम के दोरान भी आप हर्याली तीज का पावन पर्ब मना सकते हैं आप हातों में महंदी भी लगा सकते हैं सोला श्रिंगार भी आप अबश्य करें लेकिन आप पूजा पाट इसी और से करबा लें और आप ब्रत का पालन बैसे ही करें जैसे आप बाकी दिनों में करते चले आ रहे हैं मासिक धरम के डड़ से पूजा भक्ती से दूर नहीं भागना चाहिए क्योंकि भगबान भी आपकी परिक्षा लेते हैं और ये बात हमें कभी नहीं भूलना चाहिए आप ब्रत का पालन अबश्य करें पर पूजा किसी और से करवाएं बहुती शुब माना जाता है इससे ब्रत का पालन भी हो जाता है और आपको मासिक धरम में कश्टी भी नहीं मिलते दोस्तो ऐसी माननेता है कि हर्याली तीज का ब्रत भगबान शिब और मा पारबती के पुनर मिलन के पर्व के रूप में मनाया जाता है इस ब्रत को लेकर देश के अलग-अलग इस्थानों पर और अलग-अलग राजियों में तरह-तरह के नियम है इन ब्रतों का पालन अबश्य करना चाहिए जो सुहागिन महिला सच्चे हर्दै से हर्याली तीज का पावन पर्व मनाती है तो उसे साथ जन्मों तक का साथ मिल जाता है ऐसे प्रिमी जोडों को स्वर्ग में इस्थान मिलता है दोस्तों भूल कर भी ब्रत के दिन ना करें ये गलतिया हर्याली तीज का ब्रत निर्जला रखा जाता है इसलिए ब्रत के दौरान गलती से भी खाने पीने से बचें खाने के प्रती मन में जूटी लाल सा ना रखें जब तक ब्रत पूरा ना हो जाए अन्य था ब्रत खंडित माना जाता है गर्बती या बीमार महिलाओ के लिए इस तरह के नियम नहीं है गर्बती महिलाओं और कुभारी कन्याओं ब्रत से पहले संकल्प लेने के बाद फलाहार लेकर इस ब्रत का पालन कर सकती है कुबारी कन्याई भी हर्याली तीज का पावन पर्व मनाती हैं इससे भगबान शिबी की तरह ही अच्छे बर्की प्राप्ती होती है दोस्तो ब्रत के समय साब सपाई का विशेज ध्यान रखना पड़ता है ऐसे में हर्याली तीज का आपका ब्रत होगा और जहां पर आप सोते हैं यानि उस बैट शीट को बदल देना चाहिए और साब बैट शीट पर ही ब्रत के दोरान बैटना चाहिए ब्रत के दोरान गंदी चादर पर कभी नहीं बैटना चाहिए दोस्तो खास कर हर्याली तीज पर सोहागिनों को क्रोध करने से बचना चाहिए मुख से गंदी-गंदी गालियां नहीं देना चाहिए माता गौरी की तरह मन पवित्र रखना चाहिए बच्चों के प्रती मम्ता का आचरण होना चाहिए क्योंकि क्रोध हमेशा बिनाश की ओर ले जाता है इसलिए तो कहा जाता है कि बिनाश काले विप्रिद बुद्धी ऐसा कोई भी आप कार्रे ना करें जिससे आपके सभी कार्रे दूशित हो जाएं अगर गलती से भी आपको क्रोध आ गया तो समझो आपका ब्रत खंडित माता गौरी क्रोधित हो जाती है और आपके घर को हमेशा के लिए त्याग देती है माता लक्षमी भी त्याग देती है ब्रत के दोरान काले और सफेद बस्तिर को ना पहने बस्तिर आप बाजार से नए खरी दे या आप अपनी शादी का जोड़ा पहन सकती है हर्याली तीज पर शादी का जोड़ा बहुत इशुब और पवित्र माना जाएगा शादी का जोड़ा पहनने पर माता पारबती अती प्रसन होती है और आपको अखंड सो भागे बती का बढ़दान देती है आप चाहें तो पुराने कपड़े पहन सकती है आप पुराने कपड़ों के ऊपर अपनी शादी की चुन्नी अबशी ओड़ ले दोस्तो किसी भी सोहागिन महिलाओ को दूसरी महिला का श्रिंगार मांग कर अपने माते पर चहरे पर तथा पैरों में और हातों में किसी भी हिस्से पर कभी नहीं लगाना चाहिए बहुती अशुब माना जाता है इससे पती पर विपदाय आती हैं घर में कलेश बढ़ते हैं और रिष्टे तूट कर विखड जाते हैं ऐसे में पती का जीवन नश्ट हो जाता है सोहागिन महिलाओ को हमेशा अपना खुद का श्रिंगार ही इस्तिमाल करना चाहिए और माता के चरणों से मिला श्रिंगार ही लगाना चाहिए पती पतनी को पूजा पाट के दोरान थोड़ा सयम रखना चाहिए इस समय थोड़ी दूरी बना कर चलें दोस्तो अब जानते हैं हर्याली तीज पर वो ऐसी कौन सी तीन चीज़े हैं जिसे तीज माता को कभी नहीं चड़ाना चाहिए माता पार्वती क्रोधित हो जाती है ब्रत तूड जाता है आईए जानते हैं दोस्तो जब आप हर्याली तीज पर माता की चौकी लगाएं तो लाल कपड़ा बिचा कर ही लगाना चाहिए तथा पीला कपड़ा भी बिचा सकते हैं लेकिन लाल रंग माता रानी को अती प्रिये है हमेशा याद रखें कपड़ा गंदा मैला ना हो फटा हुआ ना हो शुब नहीं माना जाता माता क्रोधित हो जाएंगी साथ ही साथ शिप परिबार सहित पूजा अबश्य करें दोस्तो तीजों पर माता रानी को श्रिंगार अर्पित किया जाता है तो ऐसे में माता को खंडित श्रिंगार कभी अर्पित नहीं करना चाहिए हमेशा ध्यान से देख ले जो श्रिंगार आप माता रानी को चड़ाने बाले हैं वो खराप नहीं होना चाहिए श्रिंगार आप बाजाड से नया खरीद कर ही माता को अरपित करें मा गोरी को श्रिंगार अरपित करने से महिलाव को सौभागेबती का बर्दान प्राप्थ होता है दोस्तो खास कर हर्याली तीज पर तीज माता को सफेद रंग का फूल कभी अर्पित नहीं करना चाहिए हम आपको बता दें कि मा गौरी को गुलाब का फूल अथी प्रिये है गुलाब का फूल अर्पित करने से मा बड़ी प्रसन होती है और आपके घर में सुक समर्दी हमेशा के लिए बनी रहती है दोस्तो हर्याली तीज पर जब आप अपनी सास और ननंद के लिए जो थाली सजाने बाले हैं उसके अंदर सफेद कपड़ा रखकर उपहार में नहीं देना चाहिए अगर घर में कोई बड़ा नहीं है तो आप उनके नाम से थाली निकाल कर किसी बुजुर्ग महिला को दान में दे सकते हैं दोस्तो हर्याली तीज पर जितना आप हरे रंका दान करेंगे उतना ही मा पारवती की किरपा प्राप्त होगी घर में माता लक्षमी का वास होगा सुख समर्दी से भरपूर आपका जीवन और खूपसूरत हो जाएगा दोस्तो हर्याली तीज पर खास कर हातों में काले रंकी और सफेद रंकी चूडियां नहीं पहनना चाहिए इस समय हरी और लाल रंकी चूडियां पहनना बहुती शुब और मंगलकारी माना जाता है दोस्तो हर्याली तीज का ब्रत जब तक आपका मन नहीं है तब तक इस ब्रत को नहीं रखना चाहिए इससे आपका ब्रत खंडित माना जाएगा ब्रत हमेशा सचे भाव और दिल से ही रखना चाहिए शुब माना जाता है दोस्तो जब आप तीज पर खाना बनाए तो लहसुन प्याच खाने में भूल कर भी मत डालना इससे माता गौरी का अपमान माना जाएगा हर्याली तीज का पावन पर्व आपवित्र हो जाएगा भगबान शिब नाराज हो जाएगे भोजन में आपको खीर, पूड़ी, हलबा आदी, आलू की सबजी, छोले की सबजी ही बनाना चाहिए मीठे पकबान बनाना चाहिए और ब्रत पूरा होने के बाद इसी भोजन को खाना चाहिए पूजा पाट में लहसुन प्याच का इस्तिमाल घोर पाप माना जाता है ऐसा भोजन मास मदिरा की तरह ही माना जाता है दोस्तो इस दिन चाकु छुरी घर में नहीं लाना चाहिए बहुती अशुम माना जाता है हर्याली तीज पर जूला अबश्य जूलना चाहिए इससे माता पारबती तथा शिबिगोरी का आश्रिभात प्राप्त होता है हर्याली तीज पर एक मोर पंक अबश्य घर में लाना चाहिए और पती-पतनी को अपने कमरे में लगाना चाहिए इससे आपशी रिष्टे मजबूत होते हैं दोस्तो ये बिरत माता पारबती मा गौरी से सम्मंदित है अगर आप अखंड सो भागे बती का बरदान प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें ओम नबस्चिबाय जै माता पारबती